एक बूढ़ा आदमी था जो एक पुराने लाइट हांस को चलाता था लाइट हांस की लाइट जलाने के लिए उसके पास बहुत ही लिमिटेड ओईल था एक दिन एक पड़ोसी आदमी उसके पास आया اور अपने घर में औजाला करने के लिए उस बुढ़े इंसान से थोड़ा ओयल ले गया अब क्योंकि उस बुढ़े इंसान को ना बोलना अच्छा नहीं लगता था इसलिए उसने ओयल दे दिया एक रात अगेन एक मुसाफिर उसके पास आया और रात को सफर करने के लिए थोड़ा ओयल ले गया ऐसे करते करते उस ब पूढ़े इंसान ने अपना focus अपनी priority से हटा के दूसरी चीजों पे डाल दिया था। वो अपना main काम ही भूल गए थे जिसकी वज़से उन्हें और दूसरों को उसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी। इस कहानी में बताये limited all की तरह आपके पास भी बहुत ही limited amount of time है। इसलिए ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि आपको अपनी priorities सेट करते रहना चाहिए और वही काम सबसे पहले करने चाहिए जो सबसे ज्यादा matter करते हो।